इडिया टीवी आपकी आवाज पंजाब का Reorganization Act 1966 उसको निकाल के देख लीजे उस टाइम पंजाब जो पुराना पंजाब लहुर से लेके दिल्ली तक होता था देश की जब बटवारा हुआ तो आधा पंजाब पाकिस्तान में रह गया अभी उसको पंजाब बोलते हैं और बाकी इधर आ गया जो बॉडर स में पंजाब लेके दिल्ली होता था अब फीर ये गौनधि परवार ने और कांघ्रिस ने हमारे पंजाब के टुक्ड़े करके उसमें से अधर पंजाब में से हर्याना बसा है वो पंजाब के से में से उसी में हिमाचल बनाया गया और फिर क्यू врем पंजाब के विभाजन किया गया था इस करके हमारी राजधानी चंदिगड क्योंके हराना नया राज्या बना था आप यहां का आप रियोगनाइजेशन एक्ट भी देख लीजे नहीं तो आप 1985 का राजीव लॉंगवाल अकॉर्ड पहली बारी राजीव गांधी आज किया जाएगा अब 1986 का 26 जैनवरी गई और उसके बाद कितनी 26 जैनवरी गई सारी सरकारे जो इधर आके बैटी हैं उन्होंने पंजाबियों के सेंटिमेंट से खिलवार किया है यह इलेक्शन के टाइम यह मुद्दा उठाते हैं और अब मैं समझती हो बड़ी दुखद है कि जैसी कि यह पार्टी पंजाब में आ गई है आप देखिए पंजाब का हाल क्या है वहाँ पे लॉइन ओर्डर नाम की कोई चीज ही नहीं है दिन दिहाड़े गोलियां चल रही है प्रेस को मजल किया जा रहा है और हर करीके के आप वहां सोचते हैं कानून नाम की चीज क कर डाला जा रहा है होम मनिस्टी जो 60-40 रेशो में एक्ट में लिखा है कि 60% अफसर पंजाब के होएंगे 40% हर्याने के होएंगे यह नॉमल यूटी नहीं है यह सिर्फ एक टेंप्ररी यूटी है और इसके इलावा और बाहर से कोई अफसर आ नहीं सकता तो जब यह सरकार आके Central Service Rules लागू कर रही है और यूटी का पूरा दर्चाई जो हमारा वाला यूटी माना जाता है टेंप्री उसको हटा के एक नॉमल यूटी बनाने का तो यह तो इधर आके कानून लड़ना था तो अब इधर के मुखमंत्री आके मिलते हैं और जो बाते उठानी होती वो आपने हटा के वो भी अपने Central Rule में आपने Dam Safety Act के बिल के तहट वो भी आपने ले लिया पंजाब में पानी है तो खेती है खेती है तो पंजाब वस्ता है और तो हमारे कोई Natural Resource है नहीं यह दोनों चीज़े हमसे जब चीनी जा रही है हमारी राजधानी और हमारा पानी तो इ इसको एक Political Game बना के आप लोगों को बेकाई है हकीकत यह है कि पंजाब यह चंदिगर पंजाब का है पंजाब का था और पंजाब का ही रहेगा और हमारा पानी जो दूसरे राजियों में जा रहा है आज पंजाब के पास वो पानी देने के लिए नहीं है और तो छोड़ी ह S.W.L. की बात करते हैं जो जा रहा है हमें तो उसकी ज़रत है हमारा टेबल इतना नीचे चले गया हमारे किसान मर रहे हैं बिना पानी के तो यह चीजों आपको एक सीरियस और संजीदा तरीके से एक इसको लीगल तरीके से यहाँ पे आके सरकारों के साथ बात करने कि आप को ड्रामा करना होता है तो बड़ा दुख की बात है कि इसको एक पुलिटिसाइज करके एक लोगों को भावनाओं को और भड़काया जा रहा है और उसका पुलिटिकल लाब लेने की यह दोनों पार्टी है कोशिश कर रहे हैं